हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आप लोग के साथ शेयर करूंगी ब्लाउज का बैक नेक डिज़ाइन। तो अस्तर और कपड़ा अपने नापी अनुसार कट कर लीजिए। तो चलिए इसका लंबाई तेरह इंच है तो चौदह इंच ले लेंगे, एक इंच सिलाई मार्जिन। यहाँ दस इंच चौड़ाई ले लेंगे, आठ इंच का फिटिंग रहेगा, बत्तीस इंच का ब्लाउज है, साढ़े पाँच इंच शोल्डर है फ्रेंड्स, आर्म होल छः इंच का है, डेढ़ इंच पे गोलाई दे देना है। गला का चौड़ाई अढ़ाई इंच है, लंबाई इसका साढ़े दस इंच है, आप अपने अनुसार रख सकते हैं। लंबा गला है फ्रेंड्स। यहाँ अढ़ाई इंच करते हुए यहाँ ऊपर मार्क मिला देंगे। तो चलिए इसका भी गला, ऐसे भी गला का शेप देना है, भी गला बनाएंगे हम। तो डायरेक्ट नहीं लेना है, हल्का सा गोलाई के साथ लेना है। और इस तरह आप गले का शेप ऐसे कट करके बनाकर ब्लाउज देखिएगा, बहुत फिनिशिंग अच्छा बैठेगा इसका, हल्की सा गोलाई रहेगा तो। तो चलिए इस कपड़े को फैला लेंगे, इसी नापी अनुसार ब्लाउज पीस भी कट कर लेना है। ब्लाउज पीस का कपड़ा फ्रेंड्स बहुत पतला है और छलकने वाला भी है। तो चलिए इसे यहाँ सीधे साइड में अस्तर को सेट कर देंगे। गला को कपड़ा को नहीं कट करना है, पतला कपड़ा है तो इधर उधर हो जाएगा सिलने में। तो नीचे हम सिलाई करके फिनिशिंग दे देंगे। आधा इंच कपड़ा पकड़कर सिलना है फ्रेंड्स, एक इंच ज़्यादा था तो ऊपर शोल्डर जोड़ने में आधा इंच जाएगा, नीचे आधा इंच सिलाई में जाएगा और तेरह इंच का ब्लाउज फिटिंग हो जाएगा। तो चलिए इस तरह नीचे सिलाई करके अस्तर और कपड़े को अच्छे से मिला लेना है। इस तरह करते हुए और पिन लगा देंगे, गले के चारों तरफ पिन लगा देना है, तीन चार पिन, कि अच्छे से सेट हो जाए, सिलते समय कपड़ा इधर उधर ना हो। मोटा कपड़ा टाइट कपड़ा रहता है तो ब्लाउज सिलने में दिक्कत कम होता है फ्रेंड्स। ऐसे पिन लगा करके ऐसे हाथ से अच्छे से पकड़ते हुए गले पर सिलाई लगाएंगे। दो पॉइंट पकड़ कर के सिलाई लगाना है फ्रेंड्स, ज़्यादा कपड़ा नहीं पकड़ेंगे। जिस तरह गले का शेप है उसी तरह हम सिलाई लगाएंगे। बीच में जो नोक वाला कॉर्नर है उसे हम उसी राउंड में हम सिलाई करेंगे।
वीडियो यदि पसंद आएगा फ्रेंड्स तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाकर ऑल पर क्लिक कर लीजिएगा कि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और सबसे पहले वीडियो आप देखें। दो पॉइंट कपड़ा छोड़ते हुए इस कपड़े को भी कट कर देंगे। वीडियो यदि फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक को भी फॉलो कर लीजिएगा इसी तरह नए नए ट्रिक देखने के लिए। अब कपड़े को अच्छे से मिलाकर जो भी साइड में कपड़ा है उसे अच्छे से कट कर लीजिए। कपड़ा काटते समय अस्तर से थोड़ा लूजिंग ही कट करते हैं। जब पतला कपड़ा रहता है तो थोड़ा इधर उधर भी होता है तो कपड़ा हमारा मेंटेनेंस हो जाता है फ्रेंड्स। इस तरह सिलने के बाद कपड़ा कट कर देंगे साइड से। बीच का जो गला है तो छोटा छोटा कट्स लगा देंगे। ऐसे कट्स लगाना है कि सिलाई ना कटे। कट्स लगाने के बाद जब हम इसे पलट कर सीध करेंगे तो बहुत फिनिशिंग आता है। इस तरह हाथ से करते हुए कपड़े को सीध कर लेना है। तो देखिए अस्तर और कपड़े को अच्छे से इसे मिलाना है, हाथ से बैठा लेना है फ्रेंड्स। इस तरह करते हुए पूरे गले पर इस तरह बैठा देना है, नीचे भी इसी तरह कर देना है। अब इसके ऊपर हम चाप सिलाई लगाएंगे। चाप सिलाई लगाते समय ध्यान दीजिएगा कि जो अस्तर वाला कपड़ा है वो सीधे साइड में ना दिखे। इसी तरह कॉर्नर पे चाप सिलाई लगा लेंगे। कपड़े को मिलाते जाना है फ्रेंड्स। यदि और हैवी डिज़ाइन आप देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल में जाकर देख सकते हैं। कटोरी ब्लाउज, प्रिंसेस कट, बहुत सारे blouse design हमारे चैनल में है, आप जा कर के देख सकते हैं, बना सकते हैं फ्रेंड्स। यदि वीडियो पसंद आएगा तो एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा। आपका कमेंट देख कर के हमें भी वीडियो बनाने में अच्छा लगता है फ्रेंड्स। यहाँ देखिए नीचे भी हम चाप सिलाई लगा लेंगे। थोड़ा अस्तर वाला लूजिंग भी रहेगा तो चलेगा, जब ब्लाउज पीस हम धो देंगे तो ये फिनिशिंग आ जाएगा। तो ध्यान दीजिएगा कि सीधे साइड में अस्तर ना दिखे।
तो देखिए कितना फिनिशिंग से गाल, गले का डिज़ाइन दिख रहा है फ्रेंड्स। बीच से चार इंच पे मार्क लगाकर ऊपर लंबाई साढ़े चार इंच ले लेंगे दो टक्स के लिए। इस तरह नीचे हाफ इंच पकड़ते हुए सिलाई करेंगे और यहाँ क्रमशः कम कर देना है। इसी तरह दूसरे साइड भी हम सिलाई कर लेंगे। कॉर्नर पे डबल सिलाई लगा लेना है फ्रेंड्स। तो देखिए कितना प्यारा लग रहा है गले का डिज़ाइन। तो चलिए अब डोरी लटकन बता रही हूँ। डोरी का लंबाई सत्रह इंच है। इसी तरह डबल कर लेना है दो डोरी के लिए। यहाँ देखिए साढ़े चार इंच का चौड़ाई लंबाई कपड़ा ले लेंगे। बीच से ऐसे मोड़ देना है और यहाँ डोरी सेट कर देंगे। ऐसे डबल करके यहाँ पर कॉर्नर पे हम एक प्लेट ऊपर की तरफ हम मोड़ लेंगे। कॉर्नर निकालते हुए सिलाई करना है तो लटकन हमारा अच्छा बनेगा फ्रेंड्स। देखिए इस तरह पलट कर सीध कर देना है। और लटकन का डिज़ाइन और देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल में वीडियो अपलोड है फ्रेंड्स, जाकर देख सकते हैं। बीच से कट कर देना है। यहाँ गले पर देखिए ऊपर से ढाई इंच लेते हुए मार्क लगाएंगे। दोनों साइड मार्क मिला लेना है। यहीं पर हम डोरी सेट करेंगे। डोरी को अंदर रखते हुए कॉर्नर पे ऐसे धागा ला करके ऊपर से हम सिलाई करेंगे। दो तीन बार करके ऐसे टक देना है। इसी तरह दूसरे साइड भी डोरी को हम लगा लेंगे। तो इस तरह गले का शेप दे करके आप बहुत सुंदर ब्लाउज डिज़ाइन बना सकते हैं। और हैवी डिज़ाइन देखना है तो मेरे चैनल में चले जाइए, बहुत सारे वीडियो अपलोड है फ्रेंड्स। फेसबुक को भी चले जाइए, फेसबुक पर भी मैं वीडियो अपलोड करी हूँ। वीडियो देखने के लिए फ्रेंड्स धन्यवाद। फिर मिलेंगे कुछ नए डिज़ाइन के साथ।